28 पाठ गधा और सियार चित्र कथा 2 प्रेश्ठ संख्या 134 से 140 तक अब प्रस्तुत है पाठ चित्र एक गधा और सियार में अच्छी मित्रता थी वे दोनों एक साथ रहते एक साथ भोजन की खोज में निकलते चित्र दो चांदनी रात थी दोनों भोजन की खोज में निकले चित्र तीन वे ककड़ी के खेत के पास पहुँचे चित्र चार ककड़ी देखकर उनकी भूख और तेज हो गई वे दोनों खेत के भीतर पहुँचे चित्र पांच पेट भर ककड़ी खाने के बाद दोनों खुश हुए सियार साधारन खुशी को महत नहीं देता था वे चुप रहा लेकिन गधा चुप नहीं रह सका वे बोला मित्र मज़ा आ गया अब गाना गाने का मन हो रहा है चित्र छह सियार ने गधे को समझाने की कोशिश की मूना खोलना किसान जग गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे चित्र साथ तब गधा बोला किन्तु मैं खुश हूँ अब मैं खुशी में गाना काए बिना नहीं रह सकता गधे ने सियार की बात नहीं मानी वे जोर से गाने लगा चित्र आठ चित्र दस सियार किसान को देख कर भाख खड़ा हुआ लेकिन गधा पकड़ा गया चित्र ग्यारह किसान ने गधे की खुब पिटाई की चित्र बारह बेचारा गधा मार खाता रहा दूर खड़ा सियार दुखी मन से मित्र गधे की दुर्दशा देखता रहा किसान गुस्से में गधे से बोलता है तुमने फिर खेत की और मूँ किया तो तेरी जान निकाल लूँगा चित्र ते रह किसान ने गधे को मार मार कर खेत से बाहर भगा दिया चित्र चौदह गधा नीचे पड़ा पड़ा करा रहा था सियार गधे के पास धीरे धीरे आया गधा बोला हाई हाई मैं मर गया दोस्त मेरी दवा कराओ दर्द से मरा जा रहा हूं लगता है मेरी हड्डियां कई जगा से तूट गई है चित्र पंद्रह सियार ने गधे के आशू पोछे धांडस बंधाया लेकिन गधा धहरे चोड़ कर चीख चिल्ला रहा था सियार गधे से बोला मैंने तुम्हे सावधान किया था मित्र पर तुमने मेरी बात नहीं मानी सिर पर संकट बुला लिया अब पीड़ा हो रही है तो तुम्हें ही सहनी पड़ेगी चित्र सोलह गधा सियार से बोलता है मैंने क्या गलत किया है दोस्त खुशी में गाना गाना मेरा स्वभाव है यह मेरी गलती नहीं है मैं मानता हूँ कि जो लोग खाने के बाद गाते नहीं वे अच्छे नहीं होते जब गधे ने तर्क दिया तो मित्र की मूर्खता पर सियार को हसी आ गई चित्र सत्रह सियार गधे से बोला तेरा स्वभाव और तेरा तर्क दोनों भले हैं मित्र पर गलती यह है कि धैरे के साथ रहकर उचित्समय को पहचानने की बुद्धी तुझ में नहीं है इसी लिए तुम संकट में पड़ गए सियार की बात गधे की समझ में आ गई चित्र अठा रहा तुम ठीक कह रहे हो दोस्त धैरे नहीं रखने के कारण पेट भरते ही मैं गाने लगा खुशी को भी भोजन की तरह पचाना आवश्यक है और समय की पहचान भी धैरे के बिना नहीं हो सकती धैरे से रहने और उचित समय को पहचान कर कारे करने की बुद्धी मानी गधे ने कश्ट में पढ़कर सीख ली अभ्यास एक यहां कुछ कथन दिये गए हैं आप बताएं कौन सा कथन किसका है कथन एक अब गाना गाने का मन हो रहा है कथन दो जो लोग खाने के बाद गाते नहीं वे लोग अच्छे नहीं होते कथन तीन धैर्य के साथ रहकर उचित समय को पहचानने की बुद्धी तुझ में नहीं है कथन चार खुशी को भोजन की तरह पचाना आवश्यक है दो अब इन प्रशनों के उत्तर दीजिए प्रशन संख्या एक सियार ने गधे को गाना गाने से मना क्यूं किया प्रशन संख्या दो ककडी खाने के बाद गाना गाने की गलती गधे ने क्यूं की प्रशन संख्या तीन गधे ने कश्ट में पढ़कर सियार से कौन सी बुद्धिमानी सीखी प्रशन संख्याइ झाल झाल